Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका SuperfastStudy and Experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ DRI के बारे में, DRI plant के बारे में, डायरेक्ट रिड्यूस्ड आयरन प्लांट के बारे में बताने वाला हूँ, जिसे कि SID यानी कि Sponge iron division भी कहा जाता है। इस वीडियो में हम DRI plant में जो रोटरी किलन यूज़ किया जाता है, kiln cooler और उसके जितने भी पार्ट्स होते हैं, साथ में जितने भी इक्विपमेंट्स वहाँ पे लगे होते हैं, उन सभी के नाम के बारे में जानेंगे। बेसिक, अगर आप नए हैं DRI plant में, चाहे इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में हो, चाहे मैकेनिकल डिपार्टमेंट में हो, या फिर आप प्रोसेस डिपार्टमेंट में हो, आप किसी भी डिपार्टमेंट में हो, इंजीनियर हो, फिटर हो या टेक्नीशियन हो, जो भी हो, आपको इन बेसिक जानकारी होनी चाहिए कि कहाँ कहाँ पर कौन सा इक्विपमेंट है, क्या किस पार्ट का नाम है। और मोस्टली प्लांट्स में शॉर्टकट्स को यूज़ किया जाता है, जिसका फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बहुत ही बेसिक से।
तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ।
930
से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक।
तो ये स्क्रीन पर आपके सामने है DRI plant का पूरा का पूरा सेटअप, रोटरी kiln, cooler और उस पर जितने भी पार्ट्स हैं वो सभी यहाँ पर मैंने बनाए हैं और अपने हाथों से मैंने ये डायग्राम जो है वो बनाया है। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, बहुत मेहनत से बनाया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये देख लीजिए, ये रोटरी किल्न का इनलेट है और ये है आउटलेट। उसी तरह से ये रोटरी कूलर का जो इनलेट है और ये है उसका आउटलेट। तो ये जो पोर्शन है ये कहलाता है एबीसी। एबीसी का फुल फॉर्म होता है आफ्टर बर्निंग चैम्बर। यहाँ पर जो है नीचे का हिस्सा है वो कहलाता है एबीसी लोअर और इसके जस्ट ऊपर का हिस्सा जो है वो कहलाता है एबीसी अपर। उसके नीचे है डीएससी यानी कि डस्ट सेटलिंग चैम्बर। ये जो पूरा चैम्बर है इसे डीएससी कहा जाता है, डस्ट सेटलिंग चैम्बर है ये। इसके बाजू में जो है ये इसे बैक फ्लो शूट कहा जाता है, बैक फ्लो शूट। और जस्ट ऊपर में आपको एक शूट दिख रहा है, ये फीड शूट है। फीड शूट से मटेरियल जो है वो किलन में एंटर करता है। फीड शूट के नीचे में फीड ट्यूब होता है जो कि अभी इस डायग्राम में आपको नहीं दिख रहा है, वो इंक्लाइंड होता है यानी कि ऊपर से लेकर किलन के अंदर तक गया होता है। और ये नीचे वाला जो है ये आपका वेट स्क्रैपर है। किलन इनलेट आउटलेट और कूलर इनलेट आउटलेट में एक ऐसा अरेंजमेंट होता है जिसपे बहुत सारे न्यूमेटिक सिलेंडर्स लगे होते हैं और उसमें दोनों साइड व्हील्स लगी होती है और वो आगे पीछे मूवमेंट करता है, उसे कहा जाता है कैरेज। यह है रोटरी किल्न और ये इंक्लाइंड होता है।
मटेरियल इनलेट से एंटर करता है और आउटलेट से निकलता है और वो कूलर इनलेट में जाता है, फिर वहाँ से कूलर आउटलेट से डिस्चार्ज होता है। किल्न जो है वो घूमता रहता है, यानी कि रोटेट करता रहता है। तो देखिए ये चार जो आपको दिख रहे हैं, वन टू थ्री फोर, ये चारों टायर हैं। ये सपोर्ट रोलर्स के ऊपर रेस्ट करते हैं। हर टायर दो सपोर्ट रोलर के ऊपर रेस्ट करता है। यहाँ पर ये जो दिख रहे हैं ये सपोर्ट रोलर्स हैं। अभी आपको चार सपोर्ट रोलर दिख रहे हैं, इसके अपोजिट साइड में भी चार सपोर्ट रोलर्स हैं। किल्न का पूरा लोड जो है इन्हीं सपोर्ट रोलर्स पर होता है। सपोर्ट रोलर्स पर दोनों साइड बियरिंग्स लगी हुई हैं। अब किल्न क्योंकि रोटेट हो रहा है तो इसे रोटेट होने के लिए पावर चाहिए। तो रोटेट होने के लिए पावर कहाँ से मिलता है? तो इसके लिए बड़े बड़े गियर बॉक्स का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे कि के एम डी कहा जाता है, यानी कि kiln main drive gear box. Gear box में जो मोटर फिट होता है उसे मेन के एम डी मोटर कहा जाता है, किलन मेन ड्राइव मोटर कहा जाता है। और कपलिंग के थ्रू वो कनेक्टेड होता है पिनियन से, पिनियन गियर से कनेक्टेड होता है। पिनियन गियर कनेक्टेड होता है बड़े से गियर से, जिसे कि कहा जाता है गर्थ गियर। तो ये आपका पिनियन है और ये गर्थ गियर है। दो पिनियन लगे होते हैं और एक गर्थ गियर होता है। दो मेन ड्राइव गियर बॉक्स होते हैं, दोनों एक एक पिनियन से कनेक्टेड होते हैं। जिस साइड से किलन लिफ्ट होता है, जिधर से उठता है उसे मास्टर कहा जाता है, और जिस साइड से किलन को पुश किया जाता है उस साइड को स्लेव साइड कहा जाता है। दोनों बड़े गियर बॉक्स के साथ में छोटे-छोटे गियर बॉक्स अलग से कनेक्टेड रहते हैं, जिन्हें कि ऑक्सिलरी गियर बॉक्स कहा जाता है। और दोनों गियर बॉक्स के साथ में एक फोर्स्ड ल्यूब्रिकेशन सिस्टम भी इंस्टॉल्ड होता है, जो कि ऑयल को ल्यूब्रिकेट करता है और उसे कूल करता है। उसका डायग्राम यहाँ पे नहीं बना हुआ है, उसे एफ एल एस कहा जाता है और दोनों गियर बॉक्स के साइड में आप देख सकते हैं उसे। अब किलन के सेल में यहाँ पर आपको ये देखिए, ये चार ठो दिख रहे हैं, चार पॉइंट यहाँ पे दिख रहे हैं, ये चारों। ये देखिए, ये सेल एयर ट्यूब और सेल एयर फैन का अरेंजमेंट है, यानी कि कुछ कुछ डिस्टेंस पर, पर्टिकुलर डिस्टेंस पर है ना, सेल एयर ट्यूब अंदर घुसे होते हैं किलन के सेल पर, और हर ट्यूब के साथ में सेंट्रीफ्यूगल फैन जो है वो इंस्टॉल्ड होता है वहीं पर। तो वो एटमॉस्फेयर से एयर लेता है और उस ट्यूब के थ्रू किल रोटरी किल्न के अंदर में एयर जो है वो प्रोवाइड करता है। अलग अलग साइज के किलन में नंबर ऑफ ट्यूब और फैन जो है वो वेरी करते हैं। जैसे किसी में सात एयर ट्यूब्स होंगे, किसी में नौ होंगे, किसी में आठ होंगे, इस तरह से। ये 180 डिग्री पे लगे होते हैं। जैसे कि आपको इस साइड में अभी चार सेल एयर फैन और ट्यूब का अरेंजमेंट दिख रहा है, इसके जस्ट अपोजिट में भी चार या फिर पाँच सेल एयर ट्यूब फैन और ट्यूब का अरेंजमेंट होगा 180 डिग्री में। ये है आपका किलन आउटलेट हुड। ये किलन आउटलेट का हुड है और इसके आगे यहाँ पर मेन डोर है।
मेन डोर में आप देख सकते हैं ये जो पाइप है ये आपका सीबी पाइप है। सीबी पाइप यानी कि सेंट्रल बर्नर पाइप है और इस पाइप में एक फ़ैन कनेक्टेड है यहाँ पर एक्सपांसन बेलो के साथ में, वो fan centrifugal type of fan है वो भी, और वो है आपका सीबी फ़ैन यानी कि सेंट्रल बर्नर फ़ैन या फिर सेंट्रल बर्निंग फ़ैन भी बोल सकते हैं आप। और उसके बाजू में यहाँ पर आपको एक पतली सी पाइप दिख रही है जो है coal throw pipe. Coal throw pipe है और जो एक इक्विपमेंट से कनेक्टेड है ये है इसका कोल इंजेक्टर, जिसे कि आर ए एल एफ भी कहा जाता है, रोटरी एयर लॉक फीडर भी कहा जाता है। और इसके ऊपर में है इंजेक्शन हॉपर, यानी कि यहाँ पर मटेरियल रहता है, यहाँ से इंजेक्ट किया जाता है। कोल इंजेक्टर में पीछे साइड से हाई वॉल्यूम एयर जो है उसे दिया जाता है और वो आता है आपका रूट ब्लोअर से या फिर लोब कंप्रेशर से। तो यहाँ पर से पाइपलाइंस लगी होती है जो कि यहाँ पर इस डायग्राम में नहीं है। और यहाँ पर हुड के निचला हिस्सा जो आप देख रहे हैं ये इसका ट्रांसफ़र शूट है। ट्रांसफ़र शूट यहाँ पे हाइड्रोलिक सिलेंडर लगा हुआ है। हाइड्रोलिक सिलेंडर ओपन और क्लोज होता है। यहाँ पर एक डोर है जो कि ओपन और क्लोज होता है। रिक्वायरमेंट जब पड़ती है तब इसे खोला जाता है और इस ट्रांसफ़र शूट से ही मटेरियल जो है किलन का वो कूलर में एंटर करता है। कूलर में भी आपके देख सकते हैं आप दो टायर है, ये भी रोटरी टाइप कूलर है, इसमें दो टायर है और चार सपोर्ट रोलर्स लगे हुए हैं, जिसमें कि दो सपोर्ट रोलर आपको दिख रहे हैं, दो इसके अपोजिट साइड में है। कूलर के ऊपर में कंटिन्यूअसली वाटर जो है वो स्प्रे होता रहता है, वाटर फ्लैश होता रहता है, वाटर यानी कि पानी गिरता रहता है, जिससे कि अंदर का मटेरियल जो है वो कूल होता है। और जिस पंप से कूलिंग होती है उसे कोल्ड वेल पंप कहा जाता है। उसके बाद कूलर से मटेरियल, ये जो पॉइंट है ये कूलर आउटलेट हुड है और उसके नीचे में जो है ये इसका डीपी वॉल्व है, डीपी वॉल्व। और यहाँ पर जो अलग से एक शूट निकला हुआ है ये इसका ओवर साइज का सूट है, यहाँ से ओवर साइज मटेरियल जो है उसे बाहर कर दिया जाता है। जो किलन से जो फाइनल प्रोडक्ट आता है वो कूलर के थ्रू होके इसी डीपी वॉल्व से डिस्चार्ज हो जाता है। इसे इस पॉइंट को सीडी डिस्चार्ज कहा जाता है, कूलर डिस्चार्ज। और यहाँ से जिस बेल्ट पे मटेरियल जाता है उसे सीडी बेल्ट कहा जाता है। सबसे हाईएस्ट पॉइंट जो होता है DRI plant का वो स्टैक कैप होता है यहाँ पर, और इसमें हाइड्रोलिक सिलेंडर का अरेंजमेंट होता है जिससे कि इसे ओपन या क्लोज किया जाता है। किल्न के एबीसी में तीन फैन लगे होते हैं, तीनों सेंट्रीफ्यूगल टाइप फैन होते हैं। दो एबीसी फैन लगे होते हैं जो कि एबीसी में डायरेक्ट एटमॉस्फेयर से एयर सक्शन करके देते हैं, जबकि एक फैन होता है जिसका सक्शन पॉइंट जो होता है वो कूलर डिस्चार्ज की तरफ होता है और वहाँ से फाइन से डस्ट लेकर के आता है और एबीसी में वो उसे रिलीज करता है, डिस्चार्ज करता है, उसे डिडस्टिंग फैन कहा जाता है। और इसके अलावा फीड शूट में अलग से फैन जो है उसे फिट किया जाता है जिसे कि फीड शूट सीलिंग फैन कहा जाता है, वो भी सेंट्रीफ्यूगल टाइप फैन होता है, शॉर्ट में जिसे एफ सी एस फैन कहा जाता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।